हेलो दोस्तों, नमस्कार, अनिल सांगवान। सभी दोस्तों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel all coin में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे हम रॉयल क्यू में वन शॉट के रिगार्डिंग। दोस्तों, आप जैसे ही कि, कभी किस आपने कोई कॉइन ट्रेड पे लगा रखा है और उसको ओपन करते हैं, जैसे मैंने मैटिक ओपन किया है और यहाँ पे एक ऑप्शन आता है वन शॉट का। एक्चुअल में इसका मतलब क्या है, काफ़ी दो जो दोस्त न्यू यूजर हैं वो जानते नहीं हैं उसको यूज कैसे करना है। दोस्तों, वन शॉट तब यूज करना है, मान लो आपको आपने कोई कॉइन ले रखा है, ठीक है, और जैसे मैटिक को ही ले लेते हैं, जैसे मैंने मैटिक ले रखा है और ये ज़्यादा पंप एंड डंप नहीं हो रहा है। दोस्तों, क्रिप्टो करेंसी ट्रेडिंग होता है वो लॉजिक पे चलता है, जितना अप डाउन ज़्यादा होगा उतना ही हमें प्रॉफिट ज़्यादा होगा। इमोशन पे काम नहीं करता है। अगर इमोशन के साथ रहे तो प्रॉफिट कम होगा। तो यहाँ पे हमें ये देखना है कि जो भी कॉइन पंप एंड डंप ज़्यादा हो या फंडामेंटल हो, जो डाउन भी आए तो अपने आप को रिकवर करने की हिम्मत रखता हो। ऐसा कॉइन मान लो गलती से या ऐसा कॉइन सिलेक्ट कर लिया आपने जो काफ़ी दिन से डाउन ही पड़ा है, अप नहीं आ रहा है वो, या ट्रेड नहीं हो रहा है, या अप डाउन ज़्यादा नहीं हो रहा है, आप उससे बाहर निकलना चाहते हैं, उसके लिए हम वन शॉट यूज करते हैं प्रॉफिट के साथ। विदाउट प्रॉफिट आप लाइव प्राइस में सेल भी कर सकते हैं। कैसे? फॉर एग्जांपल हम ये मैटिक कॉइन ही लेके चलते हैं। मैटिक कॉइन मान लो आपने लिया, इसमें पंप एंड डंप ज़्यादा नहीं हो रहा है। एक तो चीज़ ये है कि आप यहाँ ये सेल का बटन है, आप इस सेल के बटन पे क्लिक करते हैं, लाइव प्राइस में भी सेल करना चाहते हैं वो यहाँ से कर सकते हैं। एक तो सेल का बटन ये काम आता है कि जो प्रेजेंट लाइव प्राइस चल रहा हो उसके हिसाब से, अगर लाइव चल रहा है उसके हिसाब से करना है तो ये मार्केट प्राइस है, इस पे आपने क्लिक किया और ये कि हंड्रेड परसेंट पे क्लिक करके और यहाँ पे कंफर्म का बटन पे क्लिक कर दिया तो ये लाइव प्राइस में सेल हो जाएगा। आपका लॉस हो रहा है, प्रॉफिट चल रहा है, लॉस चल रहा है, डजेंट मैटर, आप लाइव प्राइस में सेल आउट हो जाएंगे। लेकिन यहाँ पे वन शॉट का क्या यूज है, आप चाहते हैं कि मैंने ये कॉइन तो ले लिया है और हमने इसको कमांड दे रखा है, कहाँ पे, ये देखिए 1.3 का profit, whole position take profit ratio 1.3, कि मेरा ये 1.3 का प्रॉफिट दे के ही एग्जिट हो यहाँ से। तो हम इसके लिए वन शॉट का यूज़ करते हैं। वन शॉट को यूज करने से पहले सबसे पहले आपको ये स्टॉप मार्जिन कॉल करना पड़ेगा। स्टॉप मार्जिन कॉल कर दिया कि फिर से रीबाई ना हो, और आप इसको वन शॉट कर दीजिए। ये वन शॉट कर दिया। अब यहाँ पे देखिए साइकिल की जगह वन शॉट आ गया है। अब यहाँ पे ये कॉइन जैसे ही हमारा जो बाइंग एवरेज है ठीक है, करंट प्राइस ये है, एवरेज प्राइस ये है। जैसे ही यहाँ से 1.3 के परसेंट निकाल के यहाँ पे 1.3 का परसेंट प्रॉफिट हो जाएगा 1.3 का, तो यहाँ से ये बाहर हो जाएगा, इसको सेल कर देगा और फिर दोबारा एंट्री नहीं लेगा। वन शॉट का मतलब ये है कि इस कॉइन से हम एग्जिट हो जाएंगे, वो दोबारा बाय नहीं होगा। ठीक है, और अगर हम साइकिल पे क्लिक कर देते हैं, साइकिल पे क्लिक कर दिया तो ये जो हमने कमांड दे रखी है बोट को, ये जितनी भी कमांड दे रखी है इनके अकॉर्डिंग स्टार्ट होगा, इनके अकॉर्डिंग एग्जीक्यूट होता रहेगा। ये सेल हो गया, मान लो ये यहाँ पे हमारा 1.3 का प्रॉफिट हो गया, तो इसको दोबारा बाय कर लेगा और बाय सेल बाय सेल चलता रहेगा। लेकिन अगर आपको ये लगता है कि ये इस कॉइन में प्रॉफिट कम हो रहा है, ये काफ़ी हिल डुल नहीं रहा है, आप उससे एग्जिट होना चाहते हैं, तो आप उस कॉइन को स्टॉप मार्जिन कॉल पे क्लिक करके और वन शॉट कर सकते हैं। इससे आपको क्या होगा कि वो कॉइन एक बार 1.3 का प्रॉफिट लेने के बाद दोबारा बाय नहीं होगा, आप उससे एग्जिट होना चाह हो, हो जाएंगे और किसी दू, दूसरे कॉइन में एंट्री करना चाहूँ तो कर सकते हैं। ये हमने यहाँ पे क्लियर किया one shot open margin call का और सेल का। अब साथ ही साथ इसका बाई जो है ऑप्शन है इसको भी कवर कर लेते हैं इस वीडियो में। हम जैसे ही यहाँ पे बाई पे क्लिक करते हैं, मान लो आप कोई सी भी कॉइन में हो, फॉर एग्जांपल इसी में लेके चलते हैं कि मैटिक आपका अच्छा पंप और डंप हो रहा है, अच्छा कॉइन चल रहा है, ठीक है। या फिर आप और कॉइन को उठा के देख लीजिए, मैंने इन कॉइन में ले रखा है। मान लो आपका ये एल्गो है, एल्गो अच्छा पंप एंड डंप हो रहा है, तो बाय का यूज कैसे कर सकते हैं इसमें? आप डिफ़ॉल्ट सेटिंग में भी इसका यूज कर सकते हैं। मान लो आपने डिफ़ॉल्ट सेटिंग लगा रखा है ये, ठीक है, कंपनी का, और आप चाहते हैं कि मैं इसमें अपनी तरफ से एक्स्ट्रा एफर्ट करके कुछ प्रॉफिट कमाऊं, तो आप यहाँ पे बाय पे क्लिक करते हैं। बाय का ऑप्शन को यूज कैसे कर सकते हैं आप, फिर इस उसी, उसी की तरह जैसे हमने सेल पे क्लिक किया था, आप यहाँ में मार्केट प्राइस पे भी सेल करके और कितने अमाउंट का बाय करना चाहते हैं, जैसे 100 यूएसडीटी का है। मान लो हमने फर्स्ट बाइंग अमाउंट 10 यूएसडीटी का डाला था, 10 का तो वह बाय हो गया, लेकिन हम चाहते हैं कि ये हमारा एल्गो कॉइन और हम इसको बाय करें, लाइव प्राइस में भी कर सकते हैं, या फिर आप चाहें अभी करंट प्राइस जो चल रहा है इसका, वो करंट प्राइस ये चल रहा है जी point nine eight zero one, ठीक है। आप चाहते हैं कि ये थोड़ा और डाउन आते ही ऑटोमेटिक बाय हो जाए, तो आप मैनुअल बाय भी लगा सकते हैं, जैसे हमने मैनुअल सेल किया था। उसी तरह अगर मार्केट प्राइस से भी लेना चाहें तो ले सकते हैं, नहीं तो मार्केट प्राइस को हटा के ये इस, इसको हटा के और यहाँ पे जैसे अभी 9808 चल रहा है तो हम यहाँ पे नाइन सेवन भी लगा सकते हैं, नाइन सिक्स भी लगा सकते हैं कि इतना डाउन आते ही ये हमारा और बाय हो जाए। हालांकि हमने मार्जिन कॉल लगा रखे हैं, लेकिन हम चाहें कि ये कॉइन अच्छा पंप डंप हो रहा है तो इसमें आप एक्स्ट्रा यहाँ पे जैसे चार सौ, पाँच सौ, हज़ार यूएसडीटी का एक्स्ट्रा बाय करके, क्योंकि ये पंप डंप हो रहा है और हम, हमने प्रॉफिट डाला है 1.3 का, तो ये प्रॉफिट ज़्यादा निकले इससे, तो इस बेस पे हम इसको यूज कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों। और सबमिन मोड का है स्ट्रेटेजी मोड, इसको यूज कैसे करना है, इसका बेनिफिट क्या होता है। इसमें हमें सबमिन मोड रियल टाइम सेटलमेंट पे क्लिक करके रखना है अगर आपका मार्जिन कॉल पाँच मार्जिन कॉल से ज़्यादा है, क्योंकि ये फिफ्थ मार्जिन कॉल पे ही वर्क करता है, तो आप इसको भी लगा सकते हैं अगर आपका फात चार मार्जिन कॉल से ऊपर का मार्जिन कॉल आपने सेट किया है। ठीक है, ये देखिए यहाँ पे मार्जिन कॉल में जाते हैं तो ये जो सबमिन मोड है ये पाँच चार मार्जिन कॉल के बाद ही एक्टिव होता है। इसका यूज क्या है उसका मैंने पूरा वीडियो डाल रखा है, आप वो भी चेक कर सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, सबमिन मोड का रॉयल क्यू सबमिन मोड क्या है, कैसे यूज करें, पूरा वीडियो डाल रखा है मैंने एक महीने पहले। अगर सबमिन मोड क्या है, कैसे यूज करना है उसको देखना चाहते हैं तो ये वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो था वन शॉट के रिगार्डिंग। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट स्टेप एक्सप्लेन करेंगे, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।